आज हम डिसकस करने जा रहे हैं Python operators operators के बारे में हम डिसक्स करेंगे तो operators जानने से पहले हम या कि operator और the difference क्या है the difference वो होता है कोई एक variable जिसमें data इस्टोर हो, जैसे एक एक्जाम्पल ले जिए, a equal to 10, and हम ने एक और दूसरा variable ले लिया 20, let's suppose इसको add किजिए, a plus b, तो यहाँ पर जो a and b है, यह क्या है, operand है, क्या है, operator क्या है, यह जो plus sign है, जो symbol है, यह operator है, ठीक है, तो यह क्या है, operand है, और यह क्या है, operator है, तो हम कोई भी manipulation करते हैं, तो उसमें operands और operator दोनों आते हैं, तो मैं यहाँ पर comment आउट करके लिख देता हूं, कि a, b are operand, and, यह symbol है, is called, इसको हम क्या बोलेंगे, operator, operator, ओके, तो यह है, operator, डिफ्रेंट टाइप्स के operator होते हैं, python में, तो एक एक करके, हम लोग देखेंगे, सब operator को, तो कुछ, यह मैंने लिखा है, कि, पहला है, arithmetic operator, second है, assignment operators, third है, comparison operators, fourth है, logical operators, fifth है, identity operators, sixth है, membership operators, seventh है, bitwise operator, तो कुछ, यह different types हैं, operators के, जो हम एक एक करके, पढ़ेंगे, तो चलिए, सबसे पहले देखते हैं, कि, arithmetic operator, क्या होते हैं, सबसे पहले, discuss कर लेते हैं, कि, arithmetic operator, क्या होते हैं, arithmetic, operator, ओके, सो पहले हम इने, discuss करते हैं, अब, arithmetic operator के अंदर, क्या-क्या आते हैं, plus symbol, second आते है, minus symbol, third आते है, multiplication symbol, fourth आते है, divisor symbol, fifth आते है, modulus symbol, six था आता है, आपके पास में, exponent symbol, यह double star लगा दीजिए, यह exponent हो गया, और, फिर आते है, floor division, एक symbol होता है, एक-एक करके हम देखेंगे, इसको हम बोलते है, addition, addition symbol है, यह क्या है, subtraction, then, यह क्या है, multiplication symbol है, then, यह क्या है, division, division, division symbol है, इसको हम बोलते है, modulus, operator है, symbol है, यह operator है, इसको हम बोलते है, exponential, exponential, expo, financial, उसको हम बोलते है, floor division, so, एक-एक करके हम example देखेंगे, तो, कोई आप दो variable ले लीजिए, और उसी दो variable के help से हम सभी इन operators को समझेंगे, ठीक है, तो हम को यह सबसे पहले दो variable declare करते हैं, एक variable हम ले लेते हैं, x, और उसमें हम डाल देते हैं, 12, और एक second variable ले लेते हैं, y, और इसमें, let suppose हमने डाल दिया, 3, ओके, एक-एक करके चेक करेंगे, सबसे पहले देखते हैं कि addition, plus, ओके, तो चलिए, इनको add कीजिए, add कैसे करेंगे, x plus y, जैसे कि मैंने पिछले बीडियो में बताया था आपको, कि जब यह दोनो add होंगे, तो कोई हमको एक third variable की ज़रूरत पढ़ेंगे, जिसमें हम इन दोनों के sum का data store करेंगे, तो मैंने वो variable लिए लिया, let's suppose z, ओके, तो यह मैं print कर दे रहा हूं, z की value, ओके, so run कीजिए, चेक करते हैं एक बार, कितना answer आँ अचीए आपके इसाब से, 15, so check करते हैं, 15, देखी 15 आगया, ठीक है, तो चलिए same as same look, sub कर लिते हैं, जैसे, मैं इसका नाम change करते रहा हूं, sum हो गया, और मैं एक दूसरा variable ले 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 हूं, subtract, और मैं इसके अंदर, x-y डाल दे रहा हूं, और एक तीसरा variable ले रहा हूं, प्रू नाम रख तो इसका product है, x into y हो जा रहा है, और एक, div नाम का एक variable ले ले लेता हूं, उसके अंदर रखता हूं, x divided by y, then एक variable all ले लेता हूं, x पू नाम का, और उसके अंदर लिखता हूं, x, exponent y, ओके एक वेरिबल और ले लेता हूँ में लोर डिप और इसके अंदर में रख देता हूँ चलिए सबको प्रिंट करते हैं और देखते हैं क्या होता है यहाँ पर तीजी सम और इसको कॉपी करके पेस्ट कर लेते हैं ओके यहां हम लिख देते हैं सब्सक्राइब लिख देते हैं प्रोड़क्ट यहां लिख देते हैं डिवीजन यहां लिख देते हैं एक्सपोनेंशेल जो हमने वैरिबल डिकलेर किये यहां वही समय लिख रहा हूं क्योंकि इसी के अंदर कैल्कुलेशन होने के पाथ यह सब डेटा इस्टोर हुए है तो हम वही वैरिबल को यहां लिख रहे है फ्लोर देवीजन ओके सो रन करते हैं और देखते हैं क्या होता है और पुट में क्या आता है तो चलिए देखिए मैं आपको दिखाता हूं कि यहां देखिए हमने क्या किया इन दोनों को सम किया वह क्यों एक्स और वाई को सम किया तो कितना किया है 15 यहां पर दिखिए रिजल्ड if अब यहां देखिए एक डिवीजन डिप 12 divided by 3 यहां ध्यान दीजी कि यह decimal में आ रहा है means float में आ रहा है तो जब भी कभी भी एक division का symbol लगा है यानि कि वो float में answer आएगा और अगर वही double में लगा है तो यह केवल integer वाले part को लेता है integer formula तो इसका एक दूसरा नाम भी होता है floor division का integer division तो एक दूसरा नाम भी होता है integer division ओके तो अब यहां देखिए यह exponent पर देखते हैं तो exponent का मतलब क्या होता है चलिए मैं इसका एक दूसरा नाम है कि एंटीजर कि डिवीजन ओके अब यह देखिए काम गैसे करता है यह exponent आपको में बदा रहता है देखिए एक्सपोनेंट का मतलब क्या है कि एक्स की जब कितना लिखा है 12 उस 12 की पावर है 3 12 की पावर है 3 इस मेंस कि 12 त्री टाइमस लिखा है मल्टिप्लाई में 12 एंटू 12 एंटू 12 इसका मेंस क्या होता है पावर कि एक्स टू दी पावर वाई ओके समझ में आया तो अगर सिंगल डिवीजन लगा है तो वो फ्लोट बैलू देता है और अगर डबल डिवीजन लगा है तो वो इंटीजर डिवीजन कहलाता है यह इंटीजर टाइप का आंसर देता है और ये फ्लोट टाइप का अंसर देता है और ये प्लस, माइनस, मल्टिप्लिकेशन ये सब तो समझ में आ गया हुआ तो चलिए बस इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक करेंगे थैंक यू